दोस्तों UIDAI के तरफ से एक बहुत ही बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है। पहले आप लोग अपने आधार कार्ड में अपने नाम को करेक्शन करना होता था या फिर जन्मतिथि, डेट ऑफ बर्थ या फिर जेंडर को करेक्शन करना होता था तो आप लोग घर बैठे ही ऑनलाइन कर सकते थे। लेकिन दोस्तों अब यहाँ पर पूरी तरह से इन तीनों ही सर्विसेज को हटा दिया गया है। अब ना ही आप अपने नाम को ऑनलाइन चेंज कर सकेंगे और ना ही जन्मतिथि चेंज कर सकेंगे और ना ही अपने जेंडर को ऑनलाइन घर बैठे ही चेंज कर सकेंगे। तो सारा कुछ प्रोसेस मैं आप लोगों को इस वीडियो में लाइव दिखाने वाला हूं कि यहां पर पहले किस तरह से शो होता था और अब आप लोग देख लीजिएगा किस तरह से शो हो रहा है। सबसे पहले आपको करना क्या है, UIDAI की ऑफिशियल वेबसाइट पर आप लोगों को आ जाना है। इसके बाद यहाँ पर कुछ नीचे की साइड में आएंगे और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा माई आधार पोर्टल, तो आपको इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे जैसे ही यहाँ पर क्लिक करेंगे इसके बाद आपको यहाँ पर लॉगिन करना है। लॉगिन वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर अपने आधार नंबर को एंटर कर देना है। आधार नंबर एंटर करने के बाद आपको एक कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है, इस कैप्चा को सेम टू सेम यहाँ पर फिल कर देना है और कैप्चा कोड फिल करने के बाद सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। ओटीपी आपको यहाँ पर फिल कर देना है और इसके बाद लॉगिन वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लॉगिन करेंगे तो आपकी आईडी यहाँ पर लॉगिन हो चुकी है और इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से ऑप्शंस आ जाएंगे, जिसमें कि यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा एड्रेस अपडेट। तो आपको इस वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप लोगों को फर्स्ट नंबर पर ही ऑप्शन देखने को मिल जाएगा अपडेट आधार ऑनलाइन, तो इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर प्रोसीड टू आधार वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अभी आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, सबसे पहले ऊपर के साइड में देखेंगे जो नेम का सेक्शन है वो कंप्लीट पूरी तरह से यहाँ से रिमूव कर दिया गया है। आप लोग अपने नाम को अब चेंज नहीं कर सकेंगे। साथ ही यहाँ पर जो डेट ऑफ बर्थ का सेक्शन है उसे भी यहाँ पर हाइड कर दिया गया है। अब आप लोग जन्मतिथि भी चेंज नहीं कर सकेंगे और ना ही आप खुद से जेंडर को चेंज कर सकेंगे। यहाँ पर आप लोग सिर्फ अपने एड्रेस को ही चेंज कर पाएंगे और जिसको चेंज करने की कोई भी लिमिट नहीं दी गई है। पहले आप लोग यहाँ से अपने नाम, डेट ऑफ बर्थ और जेंडर को भी चेंज कर सकते थे, लेकिन अभी आप देख सकते हो कंप्लीटली पूरी तरह से यहाँ पर इसे हटा दिया गया है। तो चलिए दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कि आखिर इन ऑप्शंस को यहाँ से क्यों रिमूव कर दिया गया है, क्या प्रॉब्लम है और क्या दोबारा से ये ऑप्शन ऐड किए जाएंगे या फिर नहीं किए जाएंगे। तो आप लोगों को मैं यहाँ पर बता देता हूँ, ये जो ऑप्शन है वो इसलिए रिमूव किए गए हैं क्योंकि काफ़ी बार ऐसा हुआ है और UIDAI के सामने काफ़ी केसेस ऐसे आए हैं कि बहुत से लोग यहाँ पर फ्रॉड कागजात को बना करके और नकली दस्तावेज को बना करके यहाँ पर नाम वगैरह और डेट ऑफ बर्थ को अपडेट कर रहे थे और काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर जब खुद से आप लोग अपडेट करते थे तो फ्रॉड हो रहा था। तो इसी को देखते हुए यहाँ पर ये तीनों ही सेक्शंस को हटा दिया गया है, जिससे कि दोस्तों फ्रॉड ना हो सके और किसी के आधार कार्ड में किसी के नाम को करेक्शन हो जाता था, काफ़ी ऐसी प्रॉब्लम्स आती थी। चलिए दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कि आखिर इन ऑप्शंस को क्या दोबारा से यहाँ पर ऐड किया जाएगा या फिर नहीं किया जाएगा। तो यहाँ पर आप लोग दोस्तों मैं आप लोगों को बता देता हूँ, अगर आप कस्टमर केयर से UIDAI की बात करेंगे तो वहाँ पर आपको सुनने को मिलेगा कि फ़िलहाल अभी ऑप्शंस को दोबारा से लाने की कोई भी उम्मीद नहीं है और अगर आगे कोई भी अपडेट आता है या फिर ये ऑप्शन आते हैं तो बता दिया जाएगा। फिलहाल अभी के लिए इन्हें पूरी तरह से यहाँ से हटा दिया गया है और अब आप लोग खुद से अपने नाम, डेट ऑफ बर्थ और जेंडर को चेंज नहीं कर सकते हैं। लेकिन फिर भी अगर आप लोग करना चाहते हैं तो इसका एक और मेरे पास तरीका है। अगर आप लोग कमेंट करेंगे तो मैं वो तरीका आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा और वहां से भी आप लोग घर बैठे ही अपने आधार कार्ड में डेट ऑफ बर्थ, जेंडर और नाम को आसानी से चेंज कर सकेंगे और साथ ही अपने मोबाइल नंबर को भी लिंक करवा सकेंगे। तो फिलहाल दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही और इस वीडियो को बनाने का मकसद सिर्फ यही था कि आप लोगों को सही और सटीक इन्फॉर्मेशन मिल सके और आप, आप लोग अपने आधार कार्ड में किसी भी तरह का करेक्शन करने के लिए आएँ और आप लोगों को कुछ इस तरह से इंटरफेस शो हो तो आप लोग कंफ्यूज ना हो। इस वीडियो को बनाने का मकसद सिर्फ यही था। तो फिलहाल दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही और मिलते हैं दोस्तों फिर से किसी एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ।